हेलो फ्रेंड्स, welcome, आपका फिर से स्वागत है दोस्तों। railway gdce दो हज़ार उन्नीस भर्ती या एनटीपीसी भर्ती के लिए अगर आपने फॉर्म भर रखा है तो आपके लिए बहुत बड़ी न्यूज है और बहुत इम्पोर्टेंट ये वीडियो रहेगा, क्योंकि इसमें हम बताएंगे gdce दो हज़ार उन्नीस या एनटीपीसी दो हज़ार उन्नीस का सारा सिलेबस। जी हाँ दोस्तों, आप जैसे कि देख पा रहे हैं gdce या एनटीपीसी में station master, goods guard, junior and senior clerk, commercial clerk cum ticket examiner जो भी हैं, इस भर्ती से रिलेटेड उन सारे जो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो आते हैं उनका स्टैंडर्ड कैसा रहेगा और सिलेबस कैसा रहेगा उसका सारा विवरण इस वीडियो में मिलेगा आपको, तो कहीं नहीं जाएगा। हमने कोशिश किया है कि इन जो सिलेबस है उसको इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट भी किया है और इसकी एक फ़ाइल डिस्क्रिप्शन में भी देंगे ताकि आप आसानी से इस फाइल को देख सकेंगे और सिलेबस के बारे में जानकारी जुटा पाएंगे। दोस्तों हमारे जो पुराना वीडियो है जिसमें gdce के ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स आपको भेजे और दिखाए गए थे और उसमें काफ़ी कमेंट्स आई कि सिलेबस के बारे में भी जानकारी दी जाए, तो हमने एक वीडियो बनाया है आपके कहने पर। तो आपसे अनुरोध है कि अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करें दोस्तों। और इससे रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं दोस्तों railway gdce दो हज़ार उन्नीस जो विभिन्न प्रकार के जोन्स में अभी चालू है और नहीं तो किसी में आने वाली है। तो आप अगर फॉर्म फिलअप कर रहे हैं या इसकी तैयारी कर रहे हैं तो आप इस सिलेबस की जानकारी को ज़रूर अपने पास रखें ताकि आप नेक्स्ट आने वाले एग्जामिनेशंस में इसके सिलेबस के आधार पर अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, तो बात करते हैं station master, goods guard, junior and senior clerk, commercial cum ticket clerk जो है, इनसे रिलेटेड जो सिलेबस है gdce या एनटीपीसी का, वो सारी जानकारी इस वीडियो में देंगे, तो अंत तक जरूर देखें। और बात करते हैं इस सिलेबस की। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं general department competitive examination railway विभागीय भर्ती परीक्षा जो है दो हज़ार उन्नीस के लिए ये सिलेबस है जो आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों gdce का एग्जामिनेशन है वो दो चरणों में नहीं होता है। ओपन जो एनटीपीसी होती है उसमें जो प्री और मेन दो एग्जामिनेशंस होते हैं। gdce में लिए लिए जो है वो एक ही एग्ज़ाम का प्रावधान है, तो स्टेज वन ही होता है gdce में लिए। तो आप जो है इसमें बताए गए स्टेज वन और स्टेज टू जो सीबीटी होता है, C B T means computer based test होता है, जो ज़्यादातर अभी कंप्यूटर पर आधारित एग्जामिनेशंस करवाए जाते हैं।
तो सीबीटी फर्स्ट का जो आपका कैसा पैटर्न रहेगा उसकी बात करते हैं। तो इसमें जो तीन जो खंड होते हैं एग्जामिनेशन का, पहला जो मैथमेटिक्स, सेकंड रीजनिंग और जनरल इंटेलिजेंस, और थर्ड होता है जनरल अवेयरनेस, सामान्य विज्ञान का। तो दोस्तों बात करते हैं इसके पूरी सिलेबस की। तो तीनों तरह के जो सिलेबस हैं उसमें कितने कितने क्वेश्चंस और कैसे क्वेश्चंस आते हैं, कितने नंबर होते हैं। तो आप देख पा रहे हैं कि जो सेक्शन मैथमेटिक्स का नंबर वन है उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं थर्टी और टोटल मार्क्स जो होते हैं वो भी होते हैं थर्टी। तो सेकंड जो पार्ट है उसमें देखते हैं जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में, तो इसमें भी नंबर ऑफ क्वेश्चंस थर्टी आते हैं और टोटल मार्क्स भी थर्टी का होता है। और थर्ड नंबर जो है वो है जनरल अवेयरनेस, सामान्य विज्ञान, जिसके नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं चालीस और उसके मार्क्स भी चालीस। तो ऐसे करके टोटली सौ क्वेश्चंस आते हैं और सौ मार्क्स होते हैं और नौ ड्यूरेशन है वो टाइम का वो होता है नब्बे मिनट, यानी कि एक घंटा और तीस मिनट का जो है पेपर होता है जिसमें आपको सौ क्वेश्चंस क्लियर करने होते हैं। तो दोस्तों ये हो गया इसका जो एग्जामिनेशन पैटर्न है वो। अब बात करते हैं सिलेबस की। आरआरबी एनटीपीसी सिलेबस जो है स्टेज वन का वो देख लेते हैं। पहला आता है मैथमेटिक्स के लिए। तो मैथमेटिक्स में जो आप देख पा रहे हैं संख्या प्रणाली, दशमलव, भिन्न, L C M, H C F जिसको हम लघुत्तम समापवर्ती और महत्तम समापवर्ती बोलते हैं, अनुपात, समानुपात, प्रतिशतता, मेंसुरेंस, समय और कार्य, समय और दूरी, सरल और चक्रवृद्धि ब्याज, लाभ और हानि, प्राथमिक बीजगणित, ज्यामिति, त्रिकोणमिति और प्राथमिक सांख्यिकी। अगर आप इसमें जो हिंदी में थोड़ा सा ट्रांसलेशन में प्रॉब्लम है, इसकी जो पीडीएफ फाइल हमने साथ में डिस्क्रिप्शन में अटैच किया है वो एकदम क्लियर मिलेगा आपको। तो नंबर सिस्टम जैसे कि आप देख पा रहे हैं, नंबर सिस्टम इंग्लिश में decimal, fraction, L C M, H C F, ratio, proportion, percentage, mensuration, time and work, time and distance, simple and compound interest, profit and loss, elementary algebra, geometry and trigonometry, elementary statistics. तो दोस्तों इसका सेकंड जो पार्ट होता है वो होता है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का। तो इसमें आप देख पा रहे हैं यह है सादृश्यता, वर्णमाला, कोडिंग डिकोडिंग, गणितीय संचालन, समानताएं और अंतर, संबंध विश्लेषण, सेलोजिज्म, जुबलिंग, वेन आरेख, पहली डेटा सुसंगतता और जो नक्शे हैं वो रेखांकन है, इस तरह के, के जो चैप्टर आते हैं जो इंटेलिजेंस और रीजनिंग के होते हैं। इंग्लिश में देखें तो analogue, completion of number and alphabetically series, coding and decoding, mathematical operations, similarities and difference, relationship, analytical reasoning, syllogism, jumbling, Venn diagram, puzzle, data sufficiency statement, conclusion statement, course of action, decision making, maps, interpretation of graphs. तो ये हो गया सेकंड। इसके बाद आता है थर्ड, जनरल अवेयरनेस, सामान्य ज्ञान। सामान्य ज्ञान में आप देखते हैं राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की वर्तमान घटनाएं, खेल और खेल, भारत की कला और संस्कृति, भारतीय साहित्य, स्मारक, भारत के जो संस्थान है, सामान्य विज्ञान, जीवन विज्ञान, भारत का इतिहास, स्वतंत्रता संग्राम, शारीरिक सामाजिक और भारत और विश्व की आर्थिक भूगोल, भारतीय राजनीतिक और शासन, संविधान और राजनीतिक प्रणाली, अंतरिक्ष और भारत के परमाणु कार्य, सामान्य वैज्ञानिक और तकनीक विकास, संयुक्त अन्य महत्वपूर्ण संगठन, पर्यावरण के मुद्दे पर भारत और विश्व में बड़े पैमाने पर कंप्यूटर के आधार और कंप्यूटर अनुप्रयोग, सामान्य संकेत, भारत में परिवहन प्रणाली, भारतीय अर्थव्यवस्था, भारत और विश्व की संधियां, फ्लैगशिप सरकारी कार्य, भारत के जीव, महत्वपूर्ण सरकार और भारत के जो ये हिंदी में थोड़ा सा प्रॉब्लम है तो इंग्लिश में आप देखकर इसको कंप्लीट जरूर कर सकते हैं। Current events of national and international importance, games and sports, art and culture of India, Indian literature, monument and places of India, general science and life science up to tenth class C B S E, history of India and freedom struggle, physical, social and economical geography of India and world, Indian polity and governance, constitution and political system, general scientific and technological development including space and nuclear program of India, U N and other important world organization, environmental issue concerning India and world at large, basic of computer and computer applications, common abbreviations, transport system in India, Indian economy, famous personalities of India and world, flagship government program, flora and fauna of India, important government and public sector organisation of India, E T C. तो इस तरीके का ये सिलेबस है जो आप देख पा रहे हैं। ये सारा सिलेबस जो सी बी टी वन का है और सारे important documents sorry importance matter जो है वो आपको बता दिए गए हैं, तो आप इसके बेसिस पर आपकी प्रिपरेशन कर सकते हैं। अगर आप N T P C open bharti से अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपका जो examination C B T two भी होगा उसका सिलेबस सेम होता है, लेकिन क्वेश्चन पेपर में थोड़ा सा डिफरेंट है, तो वो भी आपको बता देते हैं।
C B T to जो होता है एन टी पी सी open bharti के लिए, gdce के लिए नहीं, जो एन टी पी सी जो ओपन bharti है उसके लिए जो सेकंड सी बी टी होता है, सेकंड स्टेज, अगर आप फर्स्ट स्टेज के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन क्लियर करते हैं तो आप सी बी टी टू के लिए एप्लीकेबल होते हैं। और उसमें जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो डिफरेंट होता है। मैथमेटिक्स में थर्टी फाइव क्वेश्चंस होते हैं और थर्टी मिनट होते हैं, मार्क्स होते हैं। और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में थर्टी फाइव क्वेश्चंस और थर्टी फाइव नंबर होता है। जनरल अवेयरनेस में फिफ्टी क्वेश्चंस और फिफ्टी मार्क्स होते हैं, यानी कि total number of questions one twenty और नंबर ऑफ जो मार्क्स हैं वो भी वन ट्वेंटी होता है और नब्बे मिनट में इसको सॉल्व करना है। सिलेबस सेम होता है फर्स्ट और सेकंड स्टेज का, पेपर में थोड़ा सा स्टैंडर्ड का चेंज होता है और बाकी कुछ भी इसमें डिफरेंट नहीं होता है। तो इस तरीके से आप इसके सिलेबस को फॉलो करके आप अच्छी तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो, इसके बारे में हमें जानकारी कमेंट्स बॉक्स में लिख के ज़रूर भेजें। दोस्तों आपको किसी भी तरह के ओल्ड क्वेश्चंस पेपर या इस सिलेबस से रिलेटेड कोई इश्यू है तो हमें ज़रूर बताएं, हम कोशिश करेंगे आपको और बेहतर कन्वे करने की। तो आपको इस तरह के, के वीडियो और हमारे चैनल पे कंटिन्यू रहिए, देखते रहिए और लाइक शेयर और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा और लाइक करना नहीं भूलें। दोस्तों हम फिर से आपके सामने फिर से मिलेंगे एक नई वीडियो के सामने। Thank you दोस्तों, thank you so much for support us, thanks a lot of.